बात उस यक्षिणी की है जो एक अनजान लड़के को सोने चांदी से भरा हुआ खजाना दिखाकर उसके साथ शारीरिक संबंध बनाती है और फिर वह यक्षिणी अपने असली रूप में आकर उसको अपने नाखूनों से दो भागों में चीरकर मौत के घाट उतार देती है और उसके दोनों टुकड़े जंगल में फेंक देती है। तभी उसी समय वहाँ से एक तांत्रिक गुजरता है और उस यक्षिणी को उस लड़के के शरीर के दोनों टुकड़े फेंकते हुए देख लेता है। यह वही तांत्रिक था जिसे यक्षिणी ने जंगलों से बाहर ना जाने का श्राप दिया था। यह बहुत शक्तिशाली तांत्रिक था, पर अपने शरीर से काफ़ी बूढ़ा हो चुका था और वह किसी भी तरीके से यक्षिणी के श्राप से मुक्त होकर बदला लेना चाहता था। जब वह यक्षिणी लड़की की लाश के दोनों टुकड़े फेंक कर चली जाती है, तब वह तांत्रिक अपनी शक्ति से लड़की की लाश के टुकड़े जोड़कर उसे ज़िंदा कर देता है और अपनी अधूरी इच्छाओं को पूरा करने के लिए वह उस लड़के के शरीर में प्रवेश कर जाता है और यक्षिणी को वश में करने की कोशिश करता है, पर असफल हो जाता है और अपने बूढ़े स्वरूप में वापस आ जाता है। अब वह लड़का फिर से ज़िंदा और आज़ाद हो चुका था और वह लड़का जान चुका था कि यक्षिणी बहुत ही शक्तिशाली होती है और उसकी मदद से जो चाहो वो पाया जा सकता है। तब उसने मनोहारिणी यक्षिणी को प्रसन्न करने के लिए कई महीनों तक साधना की, पर यक्षिणी प्रकट नहीं हुई। एक दिन वह लड़का एक बहुत बड़े पेड़ के नीचे थक कर बैठ गया। तभी उसने एक बहुत ही सुंदर स्त्री को अपनी ओर आते हुए देखा। वह स्त्री मनोहारिणी यक्षिणी थी, जो कि लड़के पर प्रसन्न हो चुकी थी। उसने लड़के से कहा, मैं तुमसे विवाह करना चाहती हूँ। लड़का यक्षिणी की सुंदरता पर मोहित हो गया और उसने उससे विवाह करने के लिए हाँ कर दी। यक्षिणी ने लड़के को बताया कि वह एक यक्षिणी है और उससे बहुत प्यार करती है और वह उसके लिए कुछ भी कर सकती है। लड़के ने कहा, तुम मुझसे प्यार करती हो तो एक ऐसे खूबसूरत नगर का निर्माण करो जिसमें बहुत सारी प्रजा हो, बहुत बड़ा महल हो और महल में बहुत बड़ा खजाना हो और मुझे वहाँ का राजा बना दो और तुम मेरी रानी बन जाओ। वह लड़का बहुत लालची था। लालच ने उसके मन में अभी भी घर कर रखा था और यही लालच उसको ले डूबने वाला था। यक्षिणी ने लड़के की बात मान ली। उसने एक ऐसे खूबसूरत नगर का निर्माण कर दिया जैसा कि लड़के ने कहा था। नगर में खूब सारी प्रजा थी, बहुत बड़ा महल था और महल में बहुत बड़ा खजाना था। लड़के को वहाँ का राजा बनाया गया और यक्षिणी उसकी रानी बन गई। लड़का बहुत खुश था। उसने यक्षिणी से कहा, मैं तुम्हारा आभारी हूँ, तुमने मेरी सारी इच्छाएँ पूरी कर दी। यक्षिणी ने कहा, मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ, तुम्हारी खुशी में ही मेरी खुशी है। लड़का और यक्षिणी एक साल तक खुशी खुशी साथ रहे। एक दिन यक्षिणी ने लड़के की परीक्षा लेनी चाहिए। एक दिन यक्षिणी ने लड़के से कहा, मुझे तुम्हारे साथ रहना बहुत अच्छा लगता है, लेकिन अब मुझे अपने लोक जाना होगा, पर मैं जल्द ही लौट आऊँगी और तुम्हारी सेवा के लिए अपने लोक से कुछ दासियों को भेज दूँगी। अब जो होने वाला था, उसकी उस लड़के ने कल्पना भी नहीं की थी। लड़का यक्षिणी से दासियों की बात सुनकर बहुत प्रसन्न हुआ, पर झूठ मूठ दुखी होकर उसने कहा, मैं तुम्हारे बगैर कैसे रह सकता हूँ? यक्षिणी ने कहा, मैं भी तुम्हारे बगैर नहीं रह सकती, पर मैं जल्द ही लौट आऊँगी। ऐसा कहकर वह चली गई।
अगले दिन कुछ दासियाँ उसके महल में आई और उन दासियों में वह यक्षिणी भी रूप बदल कर आ गई। उसका रूप बहुत ही आकर्षक और कामुकता से भरा हुआ था और वह अन्य दासियाँ भी कुछ कम नहीं थी। सभी दासियाँ और वह यक्षिणी उस लड़की की सेवा में लग गई। कुछ ही दिनों में उन सभी दासियों पर उस लड़के की नीयत बिगड़ने लगी। उस लड़के ने यक्षिणी को छोड़कर सभी दासियों के साथ एक एक करके शारीरिक संबंध बना लिए। अब उन दासियों में यक्षिणी ही बची थी जिसके साथ उस लड़के ने संबंध नहीं बनाए थे। लेकिन वह लड़का उस यक्षिणी के साथ भी संबंध बनाना चाहता था, जो कि उसकी ही पत्नी थी और वहाँ रूप बदलकर दासी बनकर रह रही थी। आखिरकार एक दिन उस लड़के ने यक्षिणी को अपने कमरे में बुलाया और उससे संबंध बनाने चाहे। जैसे ही उस लड़के ने यक्षिणी को संबंध बनाने के लिए अपनी बाहों में लिया, वैसे ही वह यक्षिणी अपने असली रूप में आ गई और क्रोध की आग में जलते हुए बोली, तुमने मेरे साथ धोखा किया है। मैंने तुम पर बहुत विश्वास किया था, पर तुमने मेरा विश्वास तोड़ दिया। मैंने तुम्हारी एक छोटी सी परीक्षा ली, पर तुम उसमें असफल हो गए। लड़का यक्षिणी से गिड़गिड़ाते हुए माफ़ी मांगने लगा, पर यक्षिणी ने एक न सुनी और पूरा साम्राज्य नष्ट करके उस लड़के को उसी पेड़ के नीचे छोड़कर चली गई।